Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? गाइज आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, आप भी हैप्पी होंगे, मेरी तरह खुश होंगे, स्माइल कर रहे होंगे, मस्त होंगे। तो देखिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ stand patti collar Kaise banaen. उसके लिए देखिए ये मैंने टॉप पार्ट कट कर रखा है इस प्रकार से। और जैसे कि नॉर्मल जो हमारी साइज होती है उसमें हमें ये आठ इंच लेना है। अगर चेस्ट हमारी थर्टी सिक्स या थर्टी एट इंच है तो ये आठ इंच ही आएगा यहाँ से। जैसे नॉर्मल हम कट करते हैं उससे डेढ़ इंच बढ़ा के यहाँ पर हमें तीरा लेना है हमारा, जब हम stand patti लगाते हैं, यहाँ पर collar बनाते हैं या किसी भी तरीके की। और उसके बाद ये देखिए ये मैंने सात इंच ले रखा है और आधा इंच मैंने शोल्डर डाउन कर रखा है। उसके बाद देखिए गाइस पीछे वाला पार्ट है उसको हमें एक इंच बढ़ा के लेना है पीछे वाले पार्ट को। अब हम इसके गले की कटिंग करते हैं। तो नॉर्मल साइज में हम ढाई इंच लेंगे चौड़ाई। अगर आ, बड़ी साइज लेनी है आपको, बड़ी साइज में आप यहाँ पर तीन इंच ले सकते हैं। और आगे की साइड भी लंबाई भी हम ढाई इंच लेंगे और इस प्रकार से गोलाई दे देंगे इस प्रकार से। उसी प्रकार से इस लाइन को ऊपर तक लेकर जाएंगे ये, और जितना हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसमें इस प्रकार से गोलाई दे देंगे इस प्रकार से। ये देखिए ये इस प्रकार से गोलाई दे देंगे। और अब हम इसको कट कर लेंगे यहाँ से। अब हम पीछे वाले पार्ट को अलग कर देते हैं और आगे वाले पार्ट में देखिए हमें ये मार्किंग हमें छह इंच पे करनी है इस प्रकार से। बिल्कुल टू पॉइंट कपड़ा कट करना, टू पॉइंट से भी हल्का सा कम ही लेना। और यहाँ पर इस प्रकार से काट देंगे इसको और कॉर्नर पे हल्का सा इस प्रकार से कट। KohlerPatti में देखिए इस प्रकार से हमें यहाँ पर नॉर्मल साइज में ये सात इंच ही रखना है। यहाँ से आपको लेना है और यहाँ तक रखना है। यहाँ पर आपका सात इंच आना चाहिए, ये इतना आपको ये गोलाई।
ये हमारा आगे का पार्ट है गाइज, इसमें हमें गोलाई देनी होती है आर्म होल्स में। ये मैंने वो वाली गोलाई दी है।
तो गाइज अब देखिए मैंने ये एक इंच चौड़ी इस प्रकार से कैनवास कट कर ली है, बुकरम जिसको बोलते हैं कुछ लोग। तो देखिए ये इसके ऊपर रख के देख लीजिए और इससे ढाई इंच या तीन इंच एक्स्ट्रा होनी चाहिए ये हमारी पट्टी। ये हम ये मैंने तीन इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और जो सिलाई में आएगा उतना कपड़ा छोड़ते हुए यहाँ पर इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से हम इसको प्रेस की सहायता से चिपका लेंगे। यहाँ पर ऊपर से भी मैंने आधा इंच छोड़ दिया और उधर की साइड से जो हमारा सिलाई में जाएगा इतना छोड़ते हुए ये पट्टी हमें चिपका लेनी है। प्रेस कर, प्रेस से इसको चिपका लेंगे और इस प्रकार से भी करके इसको यहाँ पर प्रेस कर लेंगे।
अब देखिए हम आगे वाले पार्ट को इस प्रकार से सीधा करेंगे और सबसे पहले देखिए एक ये मैंने सिंपल पट्टी इस प्रकार से प्रेस कर ली है, तीन इंच चौड़ी कट करके, ये ऐसे फोल्ड के अंदर और फिर ऐसे, और थोड़ा सा कपड़ा इसमें बाहर है। तो इसको सबसे पहले देखिए हम यहाँ पर रखेंगे, सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। और इसको यहाँ पर
नीचे से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे, छोटा सा कट लगा देंगे जो पट्टी हमारी अंदर की साइड फोल्ड हो रही है। अब इस पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करने के बजाय पहले बाहर की साइड इस प्रकार फोल्ड करेंगे और कॉर्नर पर इस प्रकार से सिलाई लगाएंगे छोटी सी। अभी सेम तरीके से जो कैनवास चिपका रखी है वो वाला पार्ट भी उठाएंगे और उसको बाहर की साइड पलट कर इस प्रकार इसके ऊपर भी सिलाई लगाएंगे। पूरा आगे तक नहीं लेकर जाएंगे सिलाई, हम टू पॉइंट छोड़ देंगे और इस अंदर वाले कपड़े को कट कर देंगे, कॉर्नर पर कट लगा लेंगे। देखिए मैंने दोनों साइड से कट कर दिया, कॉर्नर पे कट लगा लिया। अब इसको सीधा करेंगे, कॉर्नर को बाहर निकालते हुए अच्छे से इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। अब सेम दूसरा कॉर्नर भी इसका निकालेंगे बाहर। तो इस साइड कैनवास है तो हाथ से ये पूरी तरीके से फिनिशिंग से बाहर कॉर्नर नहीं आएगा, तो हम कैंची की सहायता से इसको बाहर निकालेंगे। ये देखिए फिनिशिंग से ये कॉर्नर बाहर आ गया है कैंची की सहायता से। अब देखिए इसको दबाते हुए जो कपड़ा है हमारा सिलाई वाला उसको अंदर की साइड दबाते हुए इसके ऊपर भी हम एक सिलाई लगाएंगे।
और नीचे देखिए हम इस प्रकार से इसको अंदर की साइड दबा देंगे एक्स्ट्रा कपड़े को। ये मैंने कैनवास से एक्स्ट्रा कट किया था आधा इंच। अब हम इस सिलाई को वहाँ तक लेकर आएंगे जहाँ तक हमारी नीचे वाली पट्टी है। वहाँ नीचे वाली पट्टी को दबाते हुए हम इसके ऊपर डबल सिलाई लगा देंगे। उसके बाद देखिए हम इसको अंदर वाली पट्टी को अंदर की साइड यूँ दबा देंगे और इस सिलाई को ऊपर तक लेकर आएंगे। फिनिशिंग से ये हमारी पट्टियाँ लग चुकी है। अब बैक पार्ट को उठाएंगे और इसके ऊपर सीधा फेस करते हुए रखेंगे। नीचे वाला पार्ट भी सीधा था और इसको फेस कर दिया, यानी कि इसके ऊपर उल्टा रखा है तो सीधा फेस हो गया दोनों का। और शोल्डर अटैच कर देंगे। अब इसको हम देखिए इस प्रकार से यहाँ से मिलाते हुए उठाएंगे। हमें collar की लंबाई का नाप लेना है अब। तो कपड़े को बिल्कुल भी ना खींचे, बिल्कुल आराम से इसको इजीली नाप लें इसको कितना आ रहा है। डबल फोल्ड में ये मेरा 8.2 आया है, तो इसको यहाँ से मैं इस प्रकार से इंची टेप को दबा लूँगी। और अब इस इंची टेप को एक जगह से और फोल्ड कर लेंगे, तो ये टोटल हमारा 16.4 आ गया है। तो 16.4 की हमें ये कैनवास चाहिए लंबाई में। और हाँ, कैनवास हमें 2 पॉइंट एक्स्ट्रा लेनी है क्योंकि कपड़ा हमारा स्ट्रेचेबल होता है और कैनवास स्ट्रेचेबल नहीं होती है। और ये मैंने 1.2 इंच की मैंने ये कैनवास की चौड़ाई रखनी है। कॉर्नर पर गोलाई देते हुए एक्स्ट्रा कैनवास को हम कट कर देंगे। अब मैंने एक कपड़ा बिछा लिया है, आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए इस प्रकार से मैंने इसको कैनवास को रख लिया है और प्रेस की सहायता से मैंने इसको चिपका लिया है। अब इसको पलट कर एक बार प्रेस और कर देंगे। उसके बाद हमें आधा इंच छोड़ते हुए कैनवास से ये कपड़ा कट कर लेना है। कॉर्नर पर जैसे हमारे कैनवास की गोलाई है तो जो हमारा सिलाई में आएगा वो कपड़ा छोड़ते हुए हम कॉर्नर पर गोलाई दे देंगे। ध्यान रहे सिलाई का कपड़ा छोड़ना है कॉर्नर पर। ये देखिए मैंने इस प्रकार से छोड़ा है। अब ये अंदर की साइड दबाते हुए एक प्रेस और कर देंगे इसके ऊपर।
देखिए, अब इसको पलटेंगे बाहर की साइड इस कपड़े को और कॉर्नर पर गोलाई देते हुए सिलाई लगाएंगे दोनों साइड। देखिए इस प्रकार से। और जो प्रेस से कपड़ा मैंने अंदर की साइड कर दिया था वो अंदर ही रहना चाहिए। ध्यान रहे कैनवास के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए, नहीं तो फिनिशिंग नहीं आएगी कॉर्नर के ऊपर। ये देखिए इस प्रकार से मैंने दोनों कॉर्नर सील लिए हैं इसके और सील कर सीधे कर लिए हैं। नाखून की सहायता से प्रेस भी कर दी है। अब डबल फोल्ड करेंगे collar को और बीच सेंटर में एक कट लगा देंगे छोटा सा। उसी प्रकार से हमें अपने टॉप पार्ट को भी उठाना है और इसको भी बीच सेंटर में हमें एक कट लगाना है। अब टॉप पार्ट को इस प्रकार से हम उल्टा रख लेंगे और देखिए कॉर्नर पे मैंने छोटे-छोटे दोनों साइड कट लगा दिए हैं, इससे ये कपड़ा दबेगा नहीं और खिंचाव नहीं आएगा शोल्डर पर। अब बीच सेंटर से देखिए मैंने उल्टा रखा टॉप पार्ट को और बीच सेंटर से ये मिलाते हुए हमारी जो collar है उसको मैंने सीधा रखा है। और अब इसके ऊपर सिलाई लगानी शुरू करेंगे और लास्ट तक लेकर जाएंगे इस सिलाई को। तो गाइज एक साइड से हमारी collar लग चुकी है। अब इसको हम पलट लेंगे मशीन से निकाल कर और पलट कर हम एक सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई भी पूरे में लेकर जाएंगे लास्ट तक। और ध्यान रहे जब हम लास्ट में मशीन को उतारते हैं, लास्ट वाले पॉइंट पर सिलाई लगाते हैं तो कैनवास बिल्कुल भी नहीं दबना चाहिए, नहीं तो फिनिशिंग नहीं आएगी collar में। अब हम इस collar को पलट लेंगे और देखिए ये सीधी साइड है अब हमारे टॉप पार्ट की और ये collar हमारी बाहर की साइड आ गई है। कॉर्नर पर फिनिशिंग से दबाते हुए नाखून की सहायता से इसके ऊपर एक हम टॉप सिलाई लगा लेंगे। और गाइज ये हमारी collar जो है बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनी है। कहीं पर भी आपको कोई भी डाउट हो, कन्फ्यूजन हुआ हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। डेफिनेटली मैं आपके कमेंट के जवाब दूंगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। रोज़ मैं नई नई tips डालती रहती हूँ। अब देखिए हमें इसके ऊपर एक सिलाई और लगानी है जो लास्ट किनौर के ऊपर होगी।
और ध्यान रहे, अच्छी फिनिशिंग देने के लिए collar में बड़ी बड़ी सिलाई नहीं लगानी है, बिल्कुल बारीक बारीक सिलाई जब हम लगाएंगे तो फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो गाइस देखिए इस प्रकार से ये हमारी collar बनकर रेडी हो चुकी है। इसमें अब हमें हुक लगाने बाकी हैं। तो गाइस ये हमारी collar का फाइनल लुक। कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आज की हमारी वीडियो और कितनी हेल्पफुल रही गाइस। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय।